Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan Classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को UP pgt art 2000 का question paper solve कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमुख केंद्र कहाँ पर स्थित हैं? फर्स्ट ऑप्शन है यूनान एवं मेसोपोटामिया में, सेकेंड ऑप्शन है उत्तरी फ्रांस एवं इंग्लैंड में, थर्ड ऑप्शन है उत्तरी स्पेन एवं दक्षिणी फ्रांस में, फोर्थ ऑप्शन है इटली एवं फ्रांस में। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी स्पेन एवं दक्षिणी फ्रांस में। इसे फ्रैंको कैंटेब्रियन क्षेत्र भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रैंको कैंटेब्रियन क्षेत्र किसे कहते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों का प्रमुख केंद्र, सेकेंड ऑप्शन है फ्रांस की प्रारंभिक कला का प्रमुख केंद्र, थर्ड ऑप्शन है फ्रांस का मिदी क्षेत्र, फोर्थ ऑप्शन है भूमध्य सागरीय कला का केंद्र। फ्रैंको कैंटेब्रियन क्षेत्र यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों का प्रमुख केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्तामीरा की गुफा चित्र कहाँ स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है स्पेन, सेकेंड ऑप्शन है फ्रांस, थर्ड ऑप्शन है इटली, फोर्थ ऑप्शन है भारत। अल्तामीरा का गुफा चित्र स्पेन में स्थित है। अल्तामीरा की गुफा उत्तरी स्पेन में स्थित है। यह विश्व की सबसे प्राचीनतम गुफा मानी जाती है। अल्तामीरा गुफा में प्रागैतिहासिक मानव द्वारा निर्मित सर्वप्रथम चित्र प्राप्त हुए हैं। इस गुफा में प्रागैतिहासिक काल का सिस्टाइन चैपल कहा जाता है। इसकी खोज अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में मार्सेलिनो द सांतुओला ने की थी और अल्तामीरा गुफा चित्रों की खोज मार्सेलिनो द सांतुओला की बारह वर्षीय बेटी ने, जिसका नाम मारिया सांतुओला है, उसने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम अल्तामीरा गुफा में चित्रों की खोज किसने की? फर्स्ट ऑप्शन है डी पिरानी, सेकेंड ऑप्शन है मेरिया सांतुओला, थर्ड ऑप्शन है ई रेवियर, फोर्थ ऑप्शन है एच ब्रुइल। तो अल्तामीरा गुफा में चित्रों की खोज मारिया सांतुओला ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृषभों वाला कक्ष किस गुफा में स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है तीन भाइयों की गुफा, सेकेंड ऑप्शन है नियो की गुफाएं, थर्ड ऑप्शन है लास्को की गुफाएं, फोर्थ ऑप्शन है अल्तामीरा की गुफाएं।
वृषभों वाला कक्ष लास्को की गुफाओं में स्थित है। लास्को की खोज 1940 ईस्वी में मार्शल रेविडेट अथवा हेनरी ब्रुइल ने की थी। ठीक है, अगर एग्जाम में मार्शल रेविडेट और हेनरी ब्रुइल दोनों ऑप्शन में आएगा तो आप फर्स्ट प्रायोरिटी मार्शल रेविडेट को देंगे। अगर मार्शल रेविडेट नहीं रहता ऑप्शन में तब आप हेनरी ब्रुइल को सही कर देंगे। लास्को गुफा चूना पत्थर से निर्मित है तथा विजर घाटी में स्थित है। लास्को गुफा के शिलाचित्र फ्रैंको कैटेब्रियन क्षेत्र में प्राप्त सर्वश्रेष्ठ चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं। ठीक है, और ये वृषभों वाला कक्ष कभी-कभी एग्जाम में देकर पूछता है, या तो इसका इंग्लिश में नेम देकर पूछेगा the great hall of bulls किस गुफा में स्थित है, तो लास्को की गुफाओं में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका गुफा के चित्रों की खोज सर्वप्रथम किसने की? फर्स्ट ऑप्शन है श्री राय कृष्णदास, सेकेंड ऑप्शन है श्री रामचंद्र शुक्ल, थर्ड ऑप्शन है Shri V S Wakadkar, fourth option है श्री नंदलाल बोस। भीमबेटका गुफा के चित्रों की खोज श्री वी एस वाकणकर ने की। इनका पूरा नाम विष्णु श्रीधर वाकणकर है। इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में भीमबेटका गुफा चित्रों की खोज की थी। भीमबेटका गुफा कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिर्जापुर में प्राप्त प्रागैतिहासिक चित्रों में नृत्य का दृश्य किस गुफा में अंकित है? फर्स्ट ऑप्शन है पंचमुखी, सेकेंड ऑप्शन है मुखाद्री, थर्ड ऑप्शन है लिखुनिया, फोर्थ ऑप्शन है भलडरिया। मिर्जापुर में प्राप्त प्रागैतिहासिक चित्रों में नृत्य का दृश्य लिखुनिया में स्थित है। मिर्जापुर उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्र जिराफ ग्रुप कहाँ पाया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है आदमगढ़, सेकेंड ऑप्शन है रायगढ़, थर्ड ऑप्शन है मिर्जापुर, फोर्थ ऑप्शन है पचमढ़ी। जिराफ ग्रुप कहाँ पाया गया है? आदमगढ़ में पाया गया है। आदमगढ़ होशंगाबाद क्षेत्र जो मध्य प्रदेश में स्थित है उसका उपक्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रागैतिहासिक काल में बने हाथी के चित्र जिसके शरीर पर पान की आकृति बनी है किस गुफा में स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है लापलेटा, सेकेंड ऑप्शन है लिवांजो, थर्ड ऑप्शन है सेंटियन, फोर्थ ऑप्शन है पिंडाल। पान की आकृति वाला जो हाथी है वो पिंडाल गुफा में स्थित है।
पिंडाल गुफा स्पेन में स्थित है। यह गुफा 400 गज लंबी है, ठीक है, जिसमें लगभग 120 गज भीतर दाईं दीवार पर शिलाचित्र प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रागैतिहासिक गुफा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है सिंघनपुर, सेकेंड ऑप्शन है आदमगढ़, थर्ड ऑप्शन है भीमबेटका, फोर्थ ऑप्शन है लिखुनिया। तो प्रागैतिहासिक गुफा कौन सी गुफा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? तो वो है लिखुनिया, ठीक है, लिखुनिया उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है और बाकी तीनों पहले मध्य प्रदेश में थी, ठीक है, पर सिंघनपुर जो है वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रागैतिहासिक चित्र सामान्यतया निर्मित किए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है तैल पेस्टल से, सेकेंड ऑप्शन है जल रंग से, थर्ड ऑप्शन है स्याही से, फोर्थ ऑप्शन है गेरू व चारकोल से। प्रागैतिहासिक चित्र गेरू व चारकोल से निर्मित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, इसके नीचे ही दिए गए विकल्पों में से कौन सा सही है? क है, मध्य प्रदेश में प्रागैतिहासिक चित्रों की अधिकतर संख्या प्राप्त होती है। ख है, प्रागैतिहासिक काल में व्यक्ति इस क्षेत्र में रहना अधिक पसंद करते थे। फर्स्ट ऑप्शन है, दोनों क व ख सही है तथा ख का क सही स्पष्टीकरण है। सेकेंड ऑप्शन है, दोनों क व ख सही है लेकिन ख का क सही स्पष्टीकरण नहीं है। थर्ड ऑप्शन है, क सही है लेकिन ख असत्य है। फोर्थ ऑप्शन है, क असत्य है लेकिन ख सही है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकेंड हो जाएगा, दोनों क व ख सही है लेकिन ख का क सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस काल में आंतरिक एवं बाह्य सज्जा एक साथ करने का विचार किया गया? फर्स्ट ऑप्शन है आधुनिक काल, सेकेंड ऑप्शन है रोमनस काल, थर्ड ऑप्शन है बाइजेंटाइन काल, थर्ड फोर्थ ऑप्शन है गोथिक काल। आंतरिक एवं बाह्य सज्जा एक साथ करने का विचार गोथिक काल में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोथिक वास्तुशिल्प किस शताब्दी में अधिक प्रचलित हुआ? फर्स्ट ऑप्शन है सत्रहवीं शताब्दी, सेकेंड ऑप्शन है अठारहवीं शताब्दी, थर्ड ऑप्शन है उन्नीसवीं शताब्दी, फोर्थ ऑप्शन है बीसवीं शताब्दी। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सत्रहवीं शताब्दी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोथिक कला के विकास में प्रमुख कारक कौन से थे? फर्स्ट ऑप्शन है नगरीकरण, व्यापारिक विकास एवं शक्ति संपन्न राजसत्ता। सेकेंड ऑप्शन है जनमानस की आकांक्षाएं, नगरीकरण, धर्म गुरुओं का प्रभाव। थर्ड ऑप्शन है कलाकारों के समूह, धर्म, नवीन चेतना। फोर्थ ऑप्शन है नवीन कला धाराएं, नवीन विचार, धर्म। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, कलाकारों के समूह, धर्म, नवीन चेतना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शताब्दी में पाश्चात्य कलाकारों ने साहित्यिक विषयों से निरत होकर प्रकृति के से निकट सानिध्य स्थापित किया? फर्स्ट ऑप्शन है 18वीं शताब्दी, सेकेंड ऑप्शन है 19वीं शताब्दी का पूर्वार्ध, थर्ड ऑप्शन है 19वीं शताब्दी का उत्तरार्ध, फोर्थ ऑप्शन है 20वीं शताब्दी। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 19वीं शताब्दी का पूर्वार्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रख्यात चित्र मोनालिसा का चित्रकार कौन था? फर्स्ट ऑप्शन है Vincent van Gogh, second option है माइकल एंजिलो, थर्ड ऑप्शन है लियोनार्डो, फोर्थ ऑप्शन है राफेल। प्रख्यात चित्र मोनालिसा का चित्रकार लियोनार्डो दा विंची थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कला में कुलीन व्यक्तित्व, मौलिकता का अंकन तथा आध्यात्मिक जीवन में धर्म के क्षीण प्रभाव के कारण कला में व्यक्तिवादिता किस काल में देखने को मिलती है? फर्स्ट ऑप्शन है मध्यकाल में, सेकेंड ऑप्शन है प्राचीन काल में, थर्ड ऑप्शन है गोथिक काल में, फोर्थ ऑप्शन है पुनरुत्थान काल में। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन पुनरुत्थान काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैल चित्रण विधा को विकसित करने का श्रेय किसको जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है रूबेंस, सेकेंड ऑप्शन है माइकल एंजिलो, थर्ड ऑप्शन है रिनोयर, फोर्थ ऑप्शन है वॉन आइक। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वॉन आइक। इनका पूरा नाम जॉन वॉन आइक है। इन्हें इन्होंने तैल चित्र का जो है आविष्कार किया था। इनका पूरा नाम जॉन वॉन आइक है। इन्हें तैल चित्रण का आविष्कर्ता माना जाता है। ये नीदरलैंड हॉलैंड के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कला शैली में रेखीय प्रवृत्ति अत्यधिक प्रबल थी? फर्स्ट ऑप्शन है शास्त्रीय कला शैली, सेकेंड ऑप्शन है रोमनस कला शैली, थर्ड ऑप्शन है गोथिक कला शैली, फोर्थ ऑप्शन है बाइजेंटाइन कला शैली।
तो रेखीय प्रवृत्ति अत्यधिक प्रबल थी रोमनस्क कला शैली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कलाकार ने अपने चित्रों में बाइबल के विषयों को मानवतावादी दृष्टि से अनुदित किया था? फर्स्ट ऑप्शन है रेम्ब्रा, सेकेंड ऑप्शन है रूबेंस, थर्ड ऑप्शन है वॉन आइक, फोर्थ ऑप्शन है पिकासो। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा रूबेंस। इनका पूरा नाम पीटर पॉल रूबेंस है और ये बरोक शैली के कलाकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से दो कलाकारों ने कुछ महान कार्यों को अधूरा छोड़ दिया? फर्स्ट ऑप्शन है लियोनार्डो एवं माइकल एंजेलो, सेकेंड ऑप्शन है कोरेजियो एवं टिंटोरेट्टो, थर्ड ऑप्शन है पिकासो एवं बराक, फोर्थ ऑप्शन है राफेल एवं रूबेंस। तो किन, किसने अधूरा कार्य छोड़ दिया था? वो महान कलाकार हैं लियोनार्डो एवं माइकल एंजेलो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली में पंद्रहवीं सदी की कला शैली को क्या कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है अंतिम गोथिक, सेकेंड ऑप्शन है बाइजेंटाइन, थर्ड ऑप्शन है पूर्व, पूर्व पुनरुत्थान काल, फोर्थ ऑप्शन है चरम पुनरुत्थान काल। इटली में पंद्रहवीं सदी की कला शैली को पूर्व पुनरुत्थान काल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदम की उत्पत्ति नामक प्रमुख चित्र किस पुनरुत्थानकालीन चित्रकार ने बनाया? फर्स्ट ऑप्शन है Leonardo da Vinci, second option है माइकल एंजेलो, थर्ड ऑप्शन है राफेल, फोर्थ ऑप्शन है एल ग्रेको। आदम की उत्पत्ति नामक प्रमुख चित्र माइकल एंजेलो ने बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली के गोथिक काल के चित्रकारों में प्रमुख कलाकार कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है दुशियो, सेकेंड ऑप्शन है एम्ब्रोजियो लोरेंजेट्टी, थर्ड ऑप्शन है John van Eyck, fourth option है जियोत्तो। इटली के गोथिक काल के चित्रकारों में प्रमुख कलाकार जियोत्तो थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरम पुनरुत्थानकालीन वेत्सी का प्रथम प्रमुख चित्रकार किसे माना जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है टीसिया, सेकेंड ऑप्शन है कैरेचियो, थर्ड ऑप्शन है गियरगियोन, फोर्थ ऑप्शन है लोरेंजो लोट्टो। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा टीशिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवशास्त्रीयतावादी कलाकारों ने एक राजनैतिक काल के लिए योगदान किया था, वह कौन सा काल था? फर्स्ट ऑप्शन है अमेरिकन क्रांति, सेकेंड ऑप्शन है भारत छोड़ो आंदोलन, थर्ड ऑप्शन है फ्रेंच क्रांति, फोर्थ ऑप्शन है द्वितीय विश्व युद्ध। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंच क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइकल एंजेलो चित्रकार होने के साथ ही फर्स्ट ऑप्शन है वास्तुकार थे, सेकेंड ऑप्शन है साहित्यकार थे, थर्ड ऑप्शन है मूर्तिकार थे, फोर्थ ऑप्शन है संगीतकार थे। माइकल एंजेलो चित्रकार होने के साथ ही मूर्तिकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाई रेनेसां चित्रकार का नाम बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है फ्रा एंजेलिको, सेकेंड ऑप्शन है जियोत्तो, थर्ड ऑप्शन है राफेल, फोर्थ ऑप्शन है बोत्तिचेली। यहाँ पर हाई रेनेसां का चित्रकार है राफेल। इनका पूरा नाम राफेल सेंजियो है। राफेल को डिवाइन पेंटर या दैवी कलाकार भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शैली में रंगीन कांच की खिड़कियों की कला अस्तित्व में आई? फर्स्ट ऑप्शन है बाइजेंटाइन, सेकेंड ऑप्शन है गोथिक, थर्ड ऑप्शन है यूनानी, फोर्थ ऑप्शन है ईरानी। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बाइजेंटाइन। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कलाकार पूर्व पुनरुत्थान काल से संबंधित नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है मैसेचियो, सेकेंड ऑप्शन है पाओलो चेलो, थर्ड ऑप्शन है सैंड्रो बोटिचेली, फोर्थ ऑप्शन है पिकार्डी। पूर्व पुनरुत्थान काल से संबंधित कलाकार इनमें से जो नहीं है वो है पिकार्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाइजेंटाइन कलाकारों द्वारा निम्न में से किस प्रकार की विषय वस्तु चित्र हेतु चुनी गई? फर्स्ट ऑप्शन है सामाजिक, सेकेंड ऑप्शन है धार्मिक, थर्ड ऑप्शन है धर्मनिरपेक्ष, फोर्थ ऑप्शन है प्राकृतिक दृश्यावली। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा धार्मिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपीय चित्रकला में नवशास्त्रीयतावाद की प्रकृति को किसने बढ़ावा दिया? फर्स्ट ऑप्शन है विलियम हंट, सेकेंड ऑप्शन है टर्नर, थर्ड ऑप्शन है डेविड, फोर्थ ऑप्शन है फ्रांस हॉल्स। तो यूरोपीय चित्रकला में नवशास्त्रीयतावाद की प्रकृति को डेविड ने बढ़ावा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनवाद के प्रवर्तक कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है सेजा एवं वॉन गॉग, सेकेंड ऑप्शन है पिकासो एवं बराक, थर्ड ऑप्शन है राफेल एवं रिनोयर, फोर्थ ऑप्शन है टिंटोरेटो एवं कोरेजियो।
घनवाद के प्रवर्तक थे पिकासो एवं बराक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कलाकार ने पेस्टल रंगों तथा गतिशील फोटोग्राफिक आकृतियों के द्वारा चित्र निर्माण कार्य किया? फर्स्ट ऑप्शन है मोने, सेकेंड ऑप्शन है वॉन गॉग, थर्ड ऑप्शन है पिकासो, फोर्थ ऑप्शन है एडगर डिगास। यहाँ पर राइट आंसर एडगर डिगास हो जाएगा। इनको एडगर देगा भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलाकार पैब्लो पिकासो किस शैली के लिए प्रख्यात है? फर्स्ट ऑप्शन है यथार्थवादी, सेकेंड ऑप्शन है अमूर्तन, थर्ड ऑप्शन है लोक कला, फोर्थ ऑप्शन है रहस्यवादी। पाब्लो पिकासो रहस्यवादी के लिए प्रख्यात है, ठीक है, यहाँ अमूर्तन नहीं होगा, ठीक है, रहस्यवादी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रमुख चित्रकार ने स्वच्छंदतावादी आंदोलन प्रारंभ किया? फर्स्ट ऑप्शन है यूजिन डेलाक्रो, सेकेंड ऑप्शन है थियोडोर जेरिकोल्ट, थर्ड ऑप्शन है हॉनर डाउमियर, फोर्थ ऑप्शन है कैमिल कोरो। स्वच्छंदतावादी आंदोलन थियोडोर जेरिकोल्ट ने प्रारंभ किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रभाववादियों में प्रथम चित्रकार कौन था? फर्स्ट ऑप्शन है पॉल सेजा, सेकेंड ऑप्शन है पाब्लो पिकासो, थर्ड ऑप्शन है एडवर्ड मानेट, फोर्थ ऑप्शन है एडगर डेगास। उत्तर प्रभाववादियों में प्रथम चित्रकार था पॉल सेजा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रभाववादी चित्रकारों में सर्वप्रथम किस चित्रकार ने प्रतीकवादी चित्र बनाना प्रारंभ किया? फर्स्ट ऑप्शन है वॉन गॉग, सेकेंड ऑप्शन है जेम्स एंसर, थर्ड ऑप्शन है एडवर्ड मुंच, फोर्थ ऑप्शन है पॉल गोंगवा। उत्तर प्रभाववादी चित्रकारों में सर्वप्रथम प्रतीकवादी चित्र पॉल गोंगवा ने बनाने प्रारंभ किए, ठीक है, यहाँ पर पॉल गोंगवा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्राक एवं पिकासो ने जिस शैली को जन्म दिया उसे किस नाम से पुकारा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है फंतासी, सेकेंड ऑप्शन है अति यथार्थवाद, थर्ड ऑप्शन है घनवाद, फोर्थ ऑप्शन है प्रभाववाद। ब्राक एवं पिकासो ने जिस शैली को जन्म दिया उसका नाम है घनवाद। यहाँ घनवाद सही हो जाएगा। इस क्लास में यूपी pgt art 2000 के 40 क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए गए हैं। नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.